नोटिस और विजेपी अध्यक्ष जेपी नड़ा को ये नोटिस दिया गया है, उदर कॉंग्रिस अध्येश मलेकार जुन खरगे को भी ये नोटिस दिया गया है, राहूल गांदी और प्रदानमंत्री नरिद्र मोदी के भाषणों को लेकर ये नोटिस चुनाव आयोक के द नेताओं को जिस तरीके की भाषा उनके द्वरा इस्तेमाल की गई है, उसको लेकर दोनों ही राजनेतिक दलों के अध्यक्षों को नोटिस इलेक्शन कमिशन ने जारी किया है, जवाब देना होगा 29 अप्रेल सुबह 11 बजे तक, वहीं चुनाव आयोक के नोटिस पर हम उस पर जवाब जरूर देंगे. खिलाफ है, तो कुछ देरी हुई है, और भी हमने शिकायते की हैं, जिस तरीके से अलग-अलग उम्मीदवार, धरम का उप्योग, या मैं कहूं, धरम का दुरूप्योग कर रहे हैं, हमने इलेक्शन कमिशन को अवगत कराया है, और हम पुरा विश्वास करते हैं कि इलेक् रविंद्र लाइफ जुड रहे हैं, और साथी अजली सिंग लाइफ जुड रहे हैं, रविंद्र देर आए, दुरूस आए, भाशन तो ऐसे बहुत दिनों से चल रहे हैं, लेकिन आप एलक्शन कमिशन ने जाकर ये नोटिस दिया है, आब आगे क्या जवाब देने की ति का इस्तवाल ने करें, कई तरह का बाते कही गई थी, लेकिन डे वन से इन सब का उलंगन हो रहा है, अब जो नोटिस आया है, तो चुकि प्रधान मंत्री अस्तरक पर ये नोटिस गया है, चाहे राहूल गानी के लिए गया हुआ है, सभी दोनों पाटियों का अध्यक्श क को इसका जवाब देना, जवाब दिया जाएगा का आगे से हम ध्यान रखेंगे, लेकिन एक बात है कि बीजेपी लगबग एक दरजन बाद, लगबग बारा बार, इलेक्शन कमिशन जाके शिकायत की है, राहूल गानी के खिलाब, कि जिस तरह से वो परधान मंत्री के खि जुन तक या एक जुन आखरी तारीक है, यानि माई के आखरी तक चुनाव परचार होंगे, उसमें इन सभी चीजों का आपको पूरा देखने को मिलेगा, यानि कुछ रोक नहीं लगने वाली है, नोटी जारी होगी, संजम बरतने की बात कही जाएगे, यह चुनाव दर, जाय कौन से रेड लाइन हो, यह तैय नहीं है, बिल्कुल रविंद्र आप ठीक कह रहे हैं, लेकिन यह हम और आप बहुत अच्छी तरह जानते हैं, कि चाहें कितनी भी विकास की बात कर लीजे, शिक्षा की बात कर लीजे, अंत में आके वोटर भी जो है, वो जातीकत समी करणों पर ही वोट देता है, और इसलिए शायद नेताओं की भी मजबूरी हो जाती है, इसी लाइन पर अपने भाशन को रखने की, अंजली सिंग, बिल्कुल शोबना जी, और यही वज़े है कि शायद चुनाव आयोग को भी एक निश्पक्षिता दिखानी है, क्योंकि दोनों तरफ से ही शिकायते जो है वो दी गई थी, चाहे वो कॉंग्रेस की ओरते हो, जहां पर डेलिगेशन गया था, और प्रिधान मंत्री के भाशन में जो शब्द यूज किये गये, उस पर आपत्ती जताई थी, और इस मामले में कई और दलों की ओर से भी शिकायत जो ह बाशन भी उन्हों ने दिये हैं, तमाम चीजों पर दोनों तलों की ओर सापत्या जताई गई थी, और ऐसे में चुनाव आयोग को एक स्टैंड जरूर लेना था, क्यूंकि आपत्ती जनक बाते कही जा रहे हैं, जब चुनाव प्रिचार में और वो मॉडल कोड अफ पंड चोटा सा जवाब आप से ले लेती हूँ, अगर हम इतिहास पर नजर डाले तो नेताओं को नोटिस दिया जाता है, राजनेतिक दलों के अध्यक्षों को दिया, बिल्कुल जिसे का अजली ने कहा, चुकि मामला बीजेपी के सर्वोचस्तर के नेता का बारे में कह सकते हैं इलेक्षन कमिशन एक अच्छा रास्ता निकाला है, बिल्कुल और एक प्रोटोकॉल भी होता होगा, शायद जिसकी जनकारी हमें नहीं होते होगी, क्योंकि ऐसा कभी पहले हुआ नहीं होगा, और आप दोनों ही मेरे साथ बने रहे हैं, आगे बढ़ेंगे चौबिस के रा उलेक्षन सतल्ध सकत मुमशन एक और यर उनकारी होगा भी होंगे से बन्दादा है, आप और रहें होते हूआआ कि जनकारी हे जिसके बने उड़ेंगे होगा प्रोटोकुल